Hello, I am Sakshi Tiwari. जैसे कि आपको पता है, मैंने आपको एक Strategy बताई थी कि आपको आरबीआई पेपर कैसे अटेम्प्ट करना है। अब जो है हमारा आरबीआई का प्री जो है वो हमारा ऑलरेडी ओवर हो चुका है। अब मैं यहाँ पर आपको क्या बताने वाली हूँ कि सबसे पहले एसबीआई क्लरिकल आने वाला है, वही एग्जाम है जो सबसे पहले आता है। तो एसबीआई क्लरिकल के लिए हम क्या-क्या करने वाले हैं, एसबीआई सबसे पहले प्री को देखने वाले हैं कि प्री का syllabus क्या रहेगा, क्या syllabus है और कैसे कैसे आपको ये जो syllabus है ना 45 टू 50 डेज में मैं कंप्लीट कराने वाली हूँ। आपको डेली एक एक वीडियो देने वाली हूँ। मैं बहुत ही फोकस्ड इस एग्जाम पर रहने वाली हूँ। अब मैं आपको बताऊंगी कैसे मैंने एसबीआई में हमेशा अबव 75 स्कोर किया है प्री में, और मैंने लगातार 3 बार इसका प्री क्वालिफाई किया है। तो ये अब मैं आपको, क्योंकि मैंने खुद ने ये पेपर दिया हुआ है, तो मैं आपको बहुत इजीली बता सकती हूँ कि कैसे पेपर आता है और क्या-क्या पेपर में आने वाला है। ओके, तो फर्स्ट जैसे आपको पता रहेगा कि जो भी बैंकिंग का प्री एग्जाम रहता है, बैंकिंग और इंश्योरेंस सेक्टर का programme consist of 3 section. First maths, reasoning and English, ये इसमें कंसिस्ट रहेगा। अब जो हमारा सबसे पहले हम देखने वाले हैं कि मैथ्स में क्या-क्या आने वाला है। मैथ्स एसबीआई है, 10 नंबर का इसमें डीआई रहेगा जो फर्स्ट फाइव फाइव मार्क्स का रहेगा, 5 टेबुलर रहेगा और 5 मार्क्स आपका या तो बार ग्राफ हो सकता है या पाई चार्ट होता है, इससे बाहर कोई भी हमारा डीआई नहीं जाएगा। 5 मार्क्स का आपको इधर मिलेगा equations, that is quadratic equation, okay, और नंबर सीरीज। वैसे क्या होता है 90%, 99% नंबर सीरीज तो रहता ही, क्वाड्रेटिक इक्वेशन भी आपका आ जाता है, ऐसे हो जाता है। तो 20 मार्क्स आपके यहाँ से हो जाते हैं। 5 मार्क्स का आपका आएगा सिंप्लीफिकेशन। तो कई बार एसबीआई क्या करेगा कि वो ऐसे दे देगा 10 मार्क्स वो आपके डीआई से लेगा, ठीक है, 5 मार्क्स वो आपके नंबर सीरीज से लेगा और 5 आपके इक्वेशन से लेगा और 5 आपके सिंप्लीफिकेशन से भी ले लेगा। तो ये आ जाते हैं आपके 25 यहाँ हो जाते हैं। रिमेनिंग 10 में, 10 नंबर में वो क्या देता है, वो देता है अर्थमेटिक, मींस आपके जो टॉपिक वाइज क्वेश्चन है, तो टॉपिक वाइज क्वेश्चन का भी मैं आपको बता देती हूँ। एक जो क्वेश्चन रहेगा वो आपका बोट एंड स्ट्रिंग। अब मैं ये सारे पे प्रैक्टिस चालू करवाने वाली हूँ क्योंकि ऑलमोस्ट मैंने बहुत सारे टॉपिक्स आपको पढ़ा दिए हैं बेसिक्स। अब मैं इस पे प्रैक्टिस क्वेश्चन कराने वाली हूँ। Boat and string, average, एजेस, एजेस रेशियो यहाँ पर मिल जाएगा। मतलब क्या होता है, एजेस जो क्वेश्चन होता है ना वो हमारा बनता है रेशियो से, मतलब उससे हम रेशियो निकालेंगे। नेक्स्ट हमारा बनेगा एक question mixture and delegation, mixture and delegation से एक क्वेश्चन बनेगा। नेक्स्ट तो हम आते हैं, अभी ये मैं टेन क्वेश्चंस का लेके चल रही हूँ कि एक बोट एंड स्ट्रीम से आ गया, एक एजेस से आ गया, एक रेशियो। नेक्स्ट हमारा बनेगा प्रॉफिट एंड लॉस से, श्योर क्वेश्चंस है, प्रोबेबिलिटी। एक क्वेश्चन आता है मेंसुरेशन से, तो उसको तो मैं ऐसे स्किप भी कर देती हूँ, क्योंकि यदि आपने मैथ्स में अब आप थर्टी स्कोर कर लिया है आराम से, मीन्स जैसे मैंने स्कोर किया है, my subject is maths, so I always scored above thirty in maths as well as thirty five, thirty to thirty five in reasoning in every exam, ये मैंने स्कोर किए हुए, तो मुझे इतना कोई टेंशन नहीं रहा हमेशा कभी भी, क्योंकि ये जो होता है ना आपका सिक्सटी मार्क्स यहाँ से यदि इजीली आ रहा है तो आप फिर इंग्लिश से पंद्रह बीस नंबर तो ला सकते हो। टेंशन जब बढ़ जाता है आपका किसी भी पेपर को क्वालिफाई करने के लिए, जब आपका यहाँ से फिफ्टी और फोर्टी फाइव के बीच में आ रहा है। यदि आप यहाँ से फोर्टी फाइव और फिफ्टी के बीच में आ रहा है तो आजकल जो कट ऑफ जा रहे हैं वो सेवेंटी फाइव टू एट्टी भी जा रहे हैं, जा ही रहे हैं। तो उसमें क्या होता है फिर आपका जो पूरा हो जाता है ना कि इंग्लिश में आपको तीस स्कोर करना है, पच्चीस स्कोर करना है, वो एवरेज बच्चों के लिए स्कोर करना इजी नहीं है। जो इनका इंग्लिश बहुत अच्छा होता है वो स्कोर करते हैं नो डाउट, बट ऐसे सारे बच्चे तो नहीं कर पाते स्कोर। तो आपको क्या करना है, आपको जो भी स्कोर करना है ना वो मैथ्स और रीजनिंग से ही करना है। जिनका मैथ्स और रीजनिंग बहुत अच्छा है वो इसी से करें। जैसे मैं ऐसे ही करती थी अपना कि मेरा जो इंग्लिश है वो ठीक है, मतलब ऐसे कि मुझे समझ आता है कि English is this is correct, तो मैं इसमें क्या करती थी एटीन टू ट्वेंटी स्कोर करती थी। ऐसे हमेशा बना के चलती थी कि एटीन टू ट्वेंटी इधर से लेके आने हैं और जो बाकी के मार्क्स हैं वो सिक्सटी, मतलब फिफ्टी फाइव, फिफ्टी टू सिक्सटी के बीच में यहाँ से लेके आने, क्योंकि कई बार ऐसा क्वेश्चन हो जाता है कि ऐसा नहीं है कि आप हमेशा इसमें से सिक्सटी स्कोर कर लो। हो सकता है मैं किसी पजल में फंस गई, मेरे पास टाइम नहीं बचा, या फिर मैं किसी डीआई में फंस गई, मेरे पास टाइम नहीं बचा, तो ये वाली चीजें कई बार हो सकती है। जब आप एक एस्पिरेंट रहते हो ना तब आपके अंदर वो रहती है कि अरे ये क्वेश्चन तो करना ही है, तो सबसे पहले आपको इनको अटेम्प्ट करना है, ठीक है। अब क्या डिस्कस करने वाले हैं, रीजनिंग आएगा। जैसे ये हमारा REASONING आ गया। इसमें भी वही रहेगा आपका 25 मार्क्स का पजल्स आ जाएगा, मतलब पजल्स एंड सेटिंग अरेंजमेंट आ जाएगा, और 25 मार्क्स का तो नहीं आएगा, ये 20 का आता है एसबीआई में, पजल्स एंड सेटिंग अरेंजमेंट। बाकी का जो 15 मार्क्स आपका रहेगा, 15 मार्क्स आपका रहेगा मिसलिनियस। तो मिसलिनियस में भी 15 मार्क्स में क्या होता है, 5 मार्क्स का होता है आपका अल्फा न्यूमेरिक सीरीज, <coughs> सॉरी 5 में आपका रहेगा coding decoding, that will be Chinese coding. Pre exam में आप हमेशा ऑब्जर्व करना वेदर is SBI clerk, IBPS PO और एसबीआई पीओ में कई बार नहीं होता है। बाकी आप किसी भी एग्जाम को यदि करोगे तो उसमें कोडिंग डिकोडिंग यदि आ रही तो it will be always Chinese coding decoding, ठीक है। ये आएगा आपका, ये आपके 30 मार्क्स हो गए। 5 मार्क्स जो और बचेगा इसमें क्या होता है, सिलॉक्स और ब्लड रिलेशन। अब क्या होता है, ब्लड रिलेशन तो 3 नंबर का पक्का होता है, ठीक है, ब्लड रिलेशन हमारा 3 नंबर का पक्का हो जाएगा। अब ये जब ब्लड रिलेशन 3 नंबर का हमारा पक्का हो जाएगा, उसके बाद स्लॉक्स और अल्फा न्यूमेरिक सीरीज में से किसी एक शिफ्ट में आपको स्लॉक्स मिलेगा, दूसरे में अल्फा न्यूमेरिक सीरीज मिलेगा, दोनों नहीं मिलते एक साथ। क्योंकि क्या होता है, जब आपको 20 नंबर का ऑलरेडी पजल दे दिया है ना, तो उसके बाद ये बनता ही नहीं है। या फिर ऐसा भी हो सकता है आजकल जो हो रहा है कि स्लॉक्स आपका 5 नंबर का नहीं होगा और अल्फा न्यूमेरिक सीरीज भी आपका 5 नंबर का नहीं होगा। और यदि जैसे हो गया कि इन्हें स्लॉक्स 5 नंबर का दे दिया, तो वो क्या करेंगे, नेक्स्ट चीज वो ये करेंगे कि जो आपका अल्फा न्यूमेरिक सीरीज है ना, वो 3 नंबर का कर देंगे, और एक कोई पजल रहेगा वो आपका ऐसा रहेगा कि 1 या 2 नंबर का रहेगा, मतलब इसमें सिर्फ 2 क्वेश्चंस होने वाले हैं। या फिर एक चीज और कर सकते हैं, जो ब्लड रिलेशन है उसको ही पजल के फॉर्म में दे सकते हैं, तो ये भी 3 मार्क्स का ऐसे हो जाता है, और वो आपका काउंट पजल और ब्लड रिलेशन एक कुछ में ही काउंट हो जाएगा। तो ऐसे ये हमारा आ गया, ये कर सकते हैं हम। अब हम डिस्कस करने वाले हैं इंग्लिश। तो मैं आपको आरबीआई में बता चुकी हूँ, सेम वैसे ही पैटर्न आता है कि आरबीआई में जैसे आता था, मतलब ऐसे इंग्लिश में क्या होगा, एक आरसी होगा 10 मार्क्स का, एक एसबीआई का फेवरेट क्वेश्चन है कि जो हमारा स्पेलिंग एरर होता है ना, कि किस चीज की स्पेलिंग गलत दी हुई है, तो ये 5 मार्क्स का आएगा स्पेलिंग एरर करेक्शन, ये आएगा हमारा 5 मार्क्स का। 15 मार्क्स हमारे ये हो गए। 5 मार्क्स का हमको मिलेगा एरर, ओके, 5 का आपको मिलेगा पैराजम्बल, अब we left with five marks, जो हमारे फाइव मार्क्स बच रहे हैं ना, उसमें क्या होगा, आपको या तो क्लोज टेस्ट मिलेगा, या तो आपको क्लोज टेस्ट मिल जाएगा, या फिर जो न्यू पैटर्न चल रहा है ना कि आपको सेंटेंस अरेंज करना होगा कि इनका सही ऑर्डर क्या होगा, एक मतलब जो सेंटेंस है वो ऐसे जंबल्ड दिया होगा, पैरा जंबल अलग रहेगा, पैरा जंबल एक्चुअली पांच नंबर का आएगा, लेकिन आजकल एक और चीज आती है ना कि पैरा जंबल के साथ साथ क्लोज टेस्ट नहीं यदि दे रहे हैं तो वो छोटे से एक पूरे सेंटेंस को जंबल्ड फॉर्म में ब्रेक करके दे देते हैं, तो आपको ऐसे ए बी सी डी पूरे करना पड़ता है, या फिर ऐसे कि कोई एक पार्ट जो है वो मैच नहीं कर रहा है, वो आपको, ये हमारा इंग्लिश का होगा। अब मैं आपको बताने वाली हूँ कि मैं क्या-क्या पढ़ाने वाली हूँ आपको क्वांट और रीजनिंग में, कैसे हम फिफ्टीन डेज करने वाले, फिफ्टी डेज में अपना syllabus करने वाले हैं। आपका पहला होगा डेली क्लासेस, आपकी पहले डेली क्लासेस होंगी। अब डेली क्लासेस में आपको क्या करना है, सबसे पहले जैसे ही आपकी डेली क्लासेस होंगी, फर्स्ट एक क्वांट का टॉपिक होगा, क्वांट टॉपिक, जिसमें मैं क्या लेने वाली हूँ, बेसिक्स, देन उसके ऊपर उसी बेस्ड पर मैं लूंगी क्वेश्चन नेक्स्ट क्लास में ऑन डेली बेसिस। ये आपको एक टॉपिक मिलेगा और क्या मिलेगा, क्वेश्चन। ये हमारे क्या हो जाएगा, दो दिन हो जाएंगे, तो ऐसे हमारे जो दस बारह टॉपिक हैं वो हमारे दस बारह दिन में हो जाएंगे, फिर उस पर प्रैक्टिस। लेकिन क्या होगा, तो ऐसे तो आप बोलोगे कि आपका syllabus तो बीस पच्चीस दिन में हो जाना चाहिए, लेकिन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि जो भी हमारा क्वांट और रीजनिंग का होता है ना, वो जो वेटेज है, ज्यादा नंबर का जो वेटेज है वो बीस नंबर का तो है ही। ऑल्टरनेटिव, ऑल्टरनेटिव डे पे मैं क्या लेके आने वाली हूँ, एक डीआई लेके आने वाली हूँ, every next day, every next day. और एक और जो बचेगा उसमें हम प्रैक्टिस करने वाले हैं सीरीज, सीरीज और सीरीज के साथ ही रहेगा आपका सिंप्लीफिकेशन। तो अब इसमें क्या होगा, आपके फाइव क्वेश्चन सीरीज के होने वाले हैं और फाइव सिंप्लीफिकेशन के होने वाले हैं, ठीक है। ये क्या होगा, मतलब एक दिन मैंने ये पढ़ लिया, आपने एक दिन क्वांट का एक टॉपिक पढ़ लिया, उसके बेस पे क्वेश्चन कर लिया, आप प्रैक्टिस के लिए जाइए, उसके बाद आप प्रैक्टिस अपने मन से करेंगे, उसके बाद हम क्या करने वाले हैं, DI every next week, not every next day, not every next week, next day मैं डीआई करूंगी। सारे जो आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस है ना, जैसे जैसे भी एसबीआई में क्वेश्चंस पूछे गए हैं, वो जो क्वेश्चंस आने वाले हैं वो करने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद ये सीरीज भी आपके वही पैटर्न बेस्ड होगी, क्योंकि जो क्या है ना, सीरीज अब बहुत डिफरेंट आ रही है। अपन ने आरबीआई के पेपर में जैसे देखा ना, पेपर में कैसे क्या आ रही है चीजें, ये अभी फर्स्ट एग्जाम है, मतलब ऐसे हम बोल सकते हैं कि 2022 का ये फर्स्ट एग्जाम हुआ है। तो उसके बाद हमारा जो सबसे पहला एग्जाम आता है वो आता है एसबीआई क्लरिकल, और एसबीआई पीओ भी आ जाता है, कोई ऐसे जरूरी नहीं है, लेकिन अभी पिछले दो साल से कोविड के कारण एसबीआई पीओ लास्ट में आ रहा है और एसबीआई क्लरिकल पहले आ रहा है। उसके बाद हमारे आरआरबीज आ जाते हैं और बीच में आईबीपीएस आ जाता है, मीन्स एंड, एंड में आईबीपीएस आ जाता है। तो ऐसे सब करने वाले हैं। सीरीज सिंप्लीफिकेशन और क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ठीक है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन को मैं क्या करने वाली हूँ, एक दिन अच्छे से पूरा तो पहले एक्सप्लेन करने वाली हूँ कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होता है, इसकी ट्रिक्स बताने वाली हूँ कि आपको कैसे क्वेश्चन सॉल्व करना है देख के कुछ सेकंड्स में। क्योंकि क्या होता है पता, प्री एग्जाम में ऐसे हम जो सॉल्व करने लगते हैं, नो this is x के वो रूट्स निकाल लिए, बाई के निकाल लिए, उसके बाद हम सॉल्व कर रहे हैं। लेकिन यदि आप क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से देखोगे ना, मतलब कुछ सेकंड ऑब्जर्व करोगे ना, ऑब्जर्वेशन बहुत बड़ी चीज है ये। जो हमारे बैंकिंग एग्जाम्स है ना, उसमें मैथ्स वाले पेपर में तो आपको ऑब्जर्व कर लेना चाहिए। जैसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमारा इजीली सॉल्व हो जाता है, सीरीज हम ऑब्जर्व कर लेंगे तो हमको समझ में आ जाएगा पैटर्न क्या लग रहा है। कई बार दो पैटर्न से सॉल्व हो जाता है और हम उसको लगे रहते हैं, मतलब कि बहुत देर तक सॉल्व करने के बाद भी हमारा आंसर नहीं आता। तो ये ऑब्जर्वेशन आपका बहुत अच्छा होना चाहिए। तो ऐसे ही हम पूरे पेपर को करने वाले हैं डेली, मतलब डेली मैं आपको रात में नाइट एक वीडियो देने वाली हूँ, डेली होगा ये आपको। ऐसे ही मैं साथ में क्या करने वाली हूँ, साथ साथ में रीजनिंग का भी डालती जाऊंगी। जो आपके मिसलिनियस टॉपिक है उनको मैं बता सकती हूँ, जैसे चाइनीज कोडिंग डिकोडिंग कैसे पढ़नी है, इनको सॉल्व करने का तरीका क्या है। मीन्स मैं आपको ये वाला जो वीडियो है ना, सबसे ज्यादा ये है कि अब मैं आपको ये सॉल्व करने के तरीके बताऊंगी कि आप कैसे कम टाइम में अपने क्वेश्चंस को maximum number of question with accuracy कैसे सॉल्व कर सकते हैं। क्योंकि सारे पहले ये जो ऐसे बोलते थे ना कि आप, अ, क्वेश्चन कर दो हो जाएगा, क्योंकि अब एक्यूरेसी बहुत मैटर कर रही है, ठीक है। तो रीजनिंग में जैसे कोडिंग डिकोडिंग, सिलॉक्स, ये सारे इनके मैं टॉपिक्स मतलब बहुत अच्छे से डिटेल्ड वीडियो पढ़ाने वाली हूँ। और हमारा क्या है, इनइक्वालिटी होता है कि इन क्वेश्चंस को आपको मिनिमम टाइम में कैसे सॉल्व करना है, ताकि आपको ऐसा भी नहीं है कि आपको बहुत सारे कॉन्सेप्ट याद रखने हैं। और रही बात पजल और सिटिंग अरेंजमेंट की ना, वो आपकी प्रैक्टिस पर रहेगा। हाँ, मैं एक काम कर सकती हूँ कि आपको पजल और सिटिंग अरेंजमेंट एक एक क्वेश्चन ऐसे डाल सकती हूँ कि मैंने एक क्वेश्चन सॉल्व करके बता दिया कि मैं इस तरीके से इसको सॉल्व करती हूँ। मेरा ऐसा होता है कि जैसे पॉसिबिलिटीज बनती है ना, अब प्रैक्टिस इतना ज्यादा हो गया कि मेरा फर्स्ट पॉसिबिलिटी में क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाता है, ठीक है। तो ये मैं आपको सब बताऊंगी। और रही बात इंग्लिश के लिए, तो इंग्लिश के लिए तो आपको रीड करना पड़ेगा, रीड करिए उसको आराम से और प्रैक्टिस करिए, ठीक है।
बाकी मैं इन दो सब्जेक्ट्स का आपको बहुत अच्छे से सारी चीजें पढ़ाने वाली हूँ, सारे टॉपिक्स बताने वाली हूँ कि क्या कब लेना है। डेली मैं एक एक आपको ऐसे शॉर्ट वीडियोस रहेंगे, मैं बहुत लेंथी वीडियो नहीं डालती हूँ क्योंकि मुझे पता है कि यूट्यूब पे बच्चा बोर हो जाता है और बहुत डिस्ट्रैक्ट हो जाता है जब तक आप लाइव नहीं पढ़ा रहे हो ना। इनफैक्ट लाइव में भी डिस्ट्रैक्ट होता है क्योंकि मैंने वो खुद किया हुआ है, ठीक है। तो इसीलिए मेरे जो वीडियोस रहेंगे उनका जो टाइमिंग लेंथ रहेगा ना विद इन ट्वेंटी मिनट्स रहेगा। Okay, thank you very much.